एपिसोड की स्टार्ट में हम लोग देखते हैं कि वहां पे जो लोग वहां के बाहर खड़े होते हैं वह कह रहे होते हैं कि यह चिंचेन पागल हो गया क्या यह तें दो कह रहा है कि तु अपनी डिफीट कर ले यह असी तरीके से तो वह व्यातियंतों को और भी जाता कर रहा है और वह से कहता है कि आज मैं तुझे दिखा दूगा कि तुझे में और मुझे में कितना फरक है तो वहां पर हावा में उड़ता है और अपनी पावर को जितने भी इस पर होती है सारी कंट्रोल करने को सीज करता और फिर एक अपना एक पंजय की टागत के टैक्स करता है जिस पर चंचैन भी महाँ पे थोड़ा सा मुस्कूराता वर अपनी स्वोड से बहुत सारी स्वोड निकाल लेता और उनसे एक सीर्ण करके वहाँ पर उसके पंजय को राम से वहाँ पर ख़रम कर देता है जिस पर वह से कहता है कि ओ तोने से खतम कर दिया पर कैसे लेकिन वो कहता है कि ये तो अभी सिर्फ मेरी वो माप्यूआ था चिंचैन कहता है कि मैंने तो सिर्फ अपने सरीर का एक हलका सा हिससा ही स्टार्ट किया है आगे दे क्या होगा जिस पर वहां पर गुष्से में आ जाता है वह थे इंदोर वो बहुत सार की खटी करता है और फिर अपने की टैक इस्तेमाल करता है जिसका नाम होता है यूनिवर्सल पाम वो उसका टैक से उसके उपर करता है जिस पर चिंचैन भी अपनी नाइन एंप्रेरी स्क्रोल की जो पावर होती है उससे स्टार्ट करता है और वहां पर जो उसका टैक होता ह है वहाँ पे एक वारी में उसको अटैक को भी खतम कर देता है जिस पे वहाँ पे बाहरे लोग हायरान होते हैं सब देखके और उससे बहुत ज़्यादा विश्पोट होता है कह रहे होते हैं कि यह दोनों एक दूसरे कितने बराबर कैसे हैं और हायरान होते हैं और हम वहाँ के देखता हैं कि वहाँ पे इन्दो उस पर जिंचे stark करने के लिए आ रहा होता है नीचे तब इल्चन एपली आपकों से मदत करता है। जिसपर वो दूर चला जाता है और तबही चिंचाना, इस मोगने का उटाता है और हवा में जाके अपनी sword से उस पर attack करने की कोशिश करता है और वो उस पर अपने sword intent से उस पर attack कर देता है जिसपे वो अपनी सारी पावर के साथ अपने एक हैंड बनाए कि उसके उस अटेक को रोकने कोजिस करता हुआ है तो लेकिन उसका अटेक बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है और भार वहाँ पे लोग देख रहे होते हैं कि यार यह चिंचेन की वज़त से और सभी लोग वहाँ पे उसका जो इमेच देख रहे होते हैं जिसपे उसके अटेक को रोकने बहुत ज़्यादा तकलिफ हो रही होते है वह तो इन्दों को और वह बहुत ज़्यादा मैनत कर रहा है उसके उसके अटेक को रोकने की और हम देखते हैं कि तबी जो उसकी पावर होती है वो उससे वो थोड़ा थोड़ा जलने लग जाता है, वो कहता है कि मैं और भी जादा देरी से नहीं रोख पाऊंगा, और हम देखते हैं कि देरे देरे उसका सरीर भी वहाँ पर जलने लगता है, जिस पर चिंचान कहता है कि देखा, तुम लोग सिर्फ बोलते हो और फिर अपनी पावर का और एक अलग तरीके का मूड इस्तमाल करता है जिस पर जो उसका सोडी इंट होता है वो और पावरफुल हो जाता है और वोसे एक ड्रिल मसीन की तरह इस्तमाल करता है जिससे वो उसके हैंड को खतम कर देता है बिलकूली और फिर हम तभी देखते हैं कि और उस वजय से वहाँ पर बहुत बड़ा एक विस्प Ohio такое हो जाता है और हम देखते है कि अब तक मैंने आज तक अपने इस करियर मे कुश ने भी मुझ पे अथि नीचे तुछ निगासे नहीं देखा अपनी पावर से उस पे एक अटेक करता है नीचे जिस पर जिंचान उसके अटेक को डोज कट देता है और फिर अपनी जितनी भी सारी पावर होती है उस सारी पावर को वहाँ पे खटा करने लग जाता है और फिर हावा में उड़के अपना एक बहुत जादा पावर फुर अ कहते हैं कि नहीं यह अभी हाफ स्टेप हुज़ोंग है और सिर्फ एक स्टेप दूर है माँसे और तब ही हम देखते हैं कि जो वह होता है सैट्वा के लोग उस्टर होते हैं और खुसर होते हैं कि हमें व्याति इन तवर बरुसा था और वो इतनी मैंद करके यहां तक आया थ और उसने इतनी मैंद की अपनी वो कभी खराब नहीं होगा वो सिर्फ अभी हाफ वुज़ोंग है और वहाप दूसरा कहता है कि सिर्फ आदे महीने के अंदर अंदर वहाप वुज़ोंग रेल्म में पहुच जाएगा और वो कहते हैं कि यह इसकी हेटरेट है चिन चैनर के खिलाव जिसकी मदद से वह अभी भी ब्रेक्ट्रू कर सकता है और खुसरे होते हैं कि अब उन्हें पता लगेगा कि हमारी और उनकी पावर में क्या डिफ्रेंस है और खुसरे होते हैं जिस पर हम वहाप जो फाइव किंग्नम के लोगों मैंसे वहाप वहापे कौई भी को इस्तुमाल करने लगता है और कहता है कि तुम लोग हमारे सेक्टे सामने सिर्फ एक कीडम कोड़े के बराबर हो और कभी भी हमसे मुकाफला करने ही कोशिस भी मत करना और उस पर उस अपनी एक पावरेश अटेक करता है जहां पर वो ड्रेवन बन के जाता है जिस पर नहीं जा सकता और बहुत्ती गुस्षे में और पावरेश से उसके ओपर अटेक करने के लिए आता है और यहीं पर हमारे एपिसोड भी खतम हो जाता है ठैक्यू दोस्तों